Hi everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप कि बहुत अच्छे होंगे आप लोग। मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ फेस के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रेमेडी। तो आप स्किन पे बहुत अच्छे तरीके से इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, बिल्कुल भी हार्मफुल नहीं है। और मैं कैसे बताऊंगी कि इसमें Face mask कैसे लगाया जाता है विटामिन ई का। तो आइए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताने वाली हूँ इसके अंदर मैंने कैसे vitamin e capsule का यूज़ किया है फेस के ऊपर। और ये बहुत ही अच्छा है फेस के लिए, हाइड्रेट करता है फेस को, फेस पे नमी लेके आता है, मॉइस्चराइज़र भी लेकर आता है। तो इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक छोटा सा बाउल ले लेंगे, कोई सा भी आप ले लीजिए, चाहे कांच का ले लीजिए, प्लास्टिक का ले लीजिए, कोई सा भी ले लीजिए छोटा सा, ठीक है। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें हम तीन चम्मच दूध डाल देंगे या दो चम्मच, जितना आपको फेस पर यूज़ करना है आप उतना ले लीजिए। मैंने इसमें ढाई स्पून लिया है दूध। दूध हल्का सा गर्म होना चाहिए, ठीक है। इसको आप हल्का सा गुनगुना कर लीजिएगा। इसके बाद क्या करेंगे, आप एक कैप्सूल ले लीजिए। आपको पूरा कैप्सूल नहीं डालना है इसके अंदर, इसमें सिर्फ दो ड्रॉप डालनी है आपको। आपको तो पता ही है कि vitamin e capsule कितना मतलब अच्छा है, ये एक मिरेकल का काम करता है स्किन के ऊपर। तो आप इसको सिर्फ दो बूंद ही इसके अंदर डालिएगा, ज़्यादा नहीं डालनी, क्योंकि बाकी का जो हम रखेंगे थोड़ा सा, ये हमारा Face mask बनाने के काम आएगा। तो आप दो बूंद इसके अंदर डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। आपको तो पता ही होगा जो कच्चा दूध होता है ये ड्राई स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। कच्चा दूध स्किन पर लगाने से ये चेहरे की ड्राइनेस को दूर करेगा, साथ ही स्किन के लिए क्लींजर के रूप में काम करेगा। ये कच्चे दूध में लैक्टिक एसिड पाया जाता है, जिससे कच्चे दूध की मदद से आप स्किन को एक्सफोलिएट भी कर सकते हैं। वैसे भी गाइस, जैसे ही सर्दियों का दौर शुरू होता है, धूप के लिए हमारी चाहत भी अपने आप तेज़ होने लगती है। बाकी के मौसम में जिस धूप से हम बचते हैं, सर्दियों में घंटों बैठकर उसी का आनंद लेना एक नेचुरली है। लेकिन पहली बार में आरामदायक लगने वाली ये धूप कब धीरे धीरे आपकी स्किन को रूखा करने लगती है और नुकसान पहुंचाने लगती है, आपको पता भी नहीं चलता है। शुष्क हवा और धूप कब आपकी त्वचा की नमी सोख लेती है, यह तब पता चलता है जब आपको दूसरे आपकी त्वचा के रूखेपन के बारे में आपको बताते हैं। तो सर्दियों में कैसे हम अपनी स्किन को अच्छे से शुष्क हवा से बचाएं और धूप से बचाएं, इसलिए मैंने ये रेमेडीज़ बनाई है। आप इसको यूज़ करेंगे, इसके बाद धूप में बैठे तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। तो गाइस, मेरे इस टिप्स को फॉलो करने के लिए मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिले भी मेरी वीडियो से। लाइक मतलब बालों से रिलेटेड वीडियो भी बनाती हूँ मैं और स्किन से रिलेटेड वीडियो है, तो मतलब इन सब में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, आप देख सकते हैं। तो मैंने अच्छी तरह अपने फेस पर ये अप्लाई कर लिया है कच्चा दूध और इसमें विटामिन ई का कैप्सूल मिला के। इसके बाद मैंने फेस को वॉश नहीं किया, आप देख सकते हैं ये ऑलरेडी अंदर को ऑब्ज़र्व कर चुका है और मेरी स्किन बहुत ज़्यादा मतलब टाइटन भी हो गई थी और मतलब काफ़ी शाइन भी कर रही थी। इसके बाद हम क्या करेंगे, बनाएंगे अब हम इसका Face mask. Face mask बनाने के लिए मैं क्या करूँगी, Aloe Vera gel ले लूँगी। आप मार्केट वाला ही Aloe Vera gel यूज़ करिएगा। और इसके बाद मैं क्या करूँगी, इसके अंदर जो मैंने आधा बचा हुआ था vitamin e capsule, वो मैं इसके अंदर डाल दूँगी सारा। सर्दियों में vitamin e और Aloe Vera gel का Face mask त्वचा के दाग धब्बे रिमूव करके नेचुरल निखार बरकरार रखने में बहुत ज़्यादा हेल्प भी करता है ये। और वैसे भी स्किन को glowing और खूबसूरत बनाने के लिए आप रात में सोने से पहले Aloe Vera gel और vitamin e capsule का यूज़ कर सकते हैं। अब मैंने Aloe Vera gel को और जो vitamin e capsule है उसको अच्छे से मिक्स कर लिया है, एकदम फ्लफ़ी टाइप का। मैं इसको पूरा फ्लफ़ी बना दूंगी और इसके बाद हम इसको मास्क के रूप में अपने फेस पर अप्लाई करेंगे। और ये बहुत ज़्यादा मतलब कि इफ़ेक्टिव होता है फेस के लिए। और हाँ, इसके अंदर ना आप थोड़ा सा ग्लिसरीन डाल दीजिएगा। ग्लिसरीन जो होती है वो भी क्लींजिंग का काम करती है, आपके जो फेस पर मैल वगैरह होती है उसको साफ़ करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है ये। मतलब ग्लिसरीन बहुत अच्छी होती है फेस के लिए, फेस को शाइन भी बनाती है, हाइड्रेट भी करती है ग्लिसरीन। तो इसके बाद हम इसको अपने फेस पर अप्लाई करना स्टार्ट करेंगे। तो आप देख सकते हैं मैं मैंने पहले अभी जूड़ा बना लिया ताकि बाल मेरे मुंह पर ना आए। इस रेमेडी से ना केवल आपकी त्वचा आकर्षक और बेदाग नज़र आती है, बल्कि हाइड्रेट भी नज़र आती है। इससे यह स्किन को पोषण देने के साथ साथ कई स्किन समस्याओं को भी दूर करने में मददगार साबित हो सकती है। इसके लिए आप स्किन पर Aloe Vera gel और vitamin e capsule मिलाकर लगा सकते हैं, जैसे कि मैंने अभी इस रेमेडी में आपको बताया है। तो इसको क्या करेंगे आप, रात भर इसको लगाकर सोने से बिल्कुल जो स्किन है आपकी बहुत ज़्यादा मतलब निखार आएगा उसके अंदर और बहुत ज़्यादा साफ़ हो जाएगी आपकी स्किन। जितने भी आपके फेस पर दाग धब्बे होंगे बहुत ज़्यादा हल्के हो जाएंगे। अगर आप इसको हफ्ते में तीन बार यूज़ करते हैं तो सच में आपकी स्किन बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। इसके बाद आप देख सकते हैं दस से पंद्रह मिनट के बाद मैंने अपने फेस को वॉश कर दिया है। अगर आप कहीं जल्दबाजी में जा रहे हैं तो आप इसको पंद्रह बीस मिनट पहले ही लगा लें, इसके बाद फेस को वॉश कर ले। और इसके बाद कोई भी मॉइस्चराइज़र क्रीम आप लगा सकते हैं। मैंने गुड वाइब्स का पपाया का लगाया है क्रीम, तो आप देख सकते हैं मेरी स्किन कितनी अच्छी हो गई है, क्लीन हो गई है। तो गाइज़ आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है? अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है आपको तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना और जो मन करे वो कर देना, ठीक है। और बाकी मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बाय।